गुड मॉर्निंग बच्चों, आज हम फोर्थ में E.V.S का chapter nine topic a visit to Jammu and Kashmir. तो इस चैप्टर में हम पढ़ेंगे कि ये जो विजिट है ये जम्मू और कश्मीर स्टेट में जा रहे हैं, जो कि अब स्टेट नहीं है, यूटी है। तो कश्मीर की ब्यूटी का वर्णन यहाँ पे कर रहे हैं। A visit to Jammu and Kashmir state. How pleasing is it to hear these words? Jammu and Kashmir is a beautiful state. We start our journey from the Jammu region of the state by small buses. ये विजिट जो है जम्मू एंड कश्मीर स्टेट के बारे में है। तो इसमें बताया है कि यानी कि हम बहुत ही खुश हो गए जब हमने सुना कि हम कहाँ जा रहे हैं, जम्मू से कश्मीर जा रहे हैं, जो कि एक बहुत ही खूबसूरत स्टेट है। तो हमारी जो ये जर्नी है, हमारा जो ये सफ़र है, ये जम्मू से शुरू होकर कश्मीर की ओर रवाना होगा और किसके थ्रू? छोटी-छोटी बसों के through. The people of Jammu are called Dogras. They speak the Dogri language. These people are known for their bravery. Jammu is the most important city in this region. It is situated on the banks of Rivi, uh, Tawi River. This city is the winter capital of Jammu and Kashmir. There are beautiful temples in the city. Mansar Lake is situated in this region. The cave of Shri Mata Vaishno Devi situated in Trikuta Hills. It is an important holy place for Hindus. The famous tourist spots with Kut, Batote, Sanasar, Patnitop, Bhaderwah and Kishtwar are also here in this region. तो अब हम पढ़ने जा रहे हैं कि जो आप बच्चे यात्रा करने यहाँ से बसों के थ्रू निकले तो आप जानते ही होंगे कि जो जम्मू के लोग हैं वो ज़्यादातर डोगरी बोलते हैं, वहाँ पे डोगरी भाषा ही बोली जाती है। तो ये जो डोगरी लैंग्वेज है ये जम्मू की लोकल लैंग्वेज है। तो ये जो लोग हैं ये अपनी बहादुरी के लिए जाने जाते हैं। जम्मू जो है बहुत ही इम्पोर्टेंट सिटी माना जाता है। तो ये कहाँ पे बसा हुआ है? तवी नदी के किनारे। तवी नदी के किनारे एक छोटा सा शहर बसा हुआ है जिसका नाम जम्मू है। तो इसे विंटर कैपिटल भी कहा जाता है। तो यहाँ पे बहुत खूबसूरत मंदिर भी बसे हुए हैं। मानसर लेक है जो जम्मू में है। केव ऑफ श्री माता वैष्णो देवी जो गुफा है ये त्रिकुटा पहाड़ पे बसी हुई है। ये भी जम्मू की बहुत ही फेमस मतलब केव है, होली प्लेस माना जाता है।
तो इसी तरह से यहाँ पे हिंदू के कुछ फ़ेमस बहुत सारे मंदिर हैं जो जम्मू में बसे हुए हैं। तो आ, कुछ टूरिस्ट स्पॉट्स हैं जहाँ पे टूरिस्ट लोग घूमने के लिए जाते हैं। कुद बटोत, सनासर, पत्नीटॉप, भद्रवाह और किश्तवाड़। तो ये जो हैं ये बहुत ही फ़ेमस टूरिस्ट प्ले प्लेसेस माने जाते हैं। तो यहाँ पे जो जम्मू कश्मीर के जो लोग हैं ये हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई सारे मिलजुल कर रहते हैं, इसलिए यहाँ पे सारे त्यौहार वो मिलजुल कर मनाते हैं। जैसे ईद है, दिवाली है, होली है, गुरपुरब है, तो ये यहाँ का मेन फेस्टिवल माना जाता है। On both sides of the road you find so many different kinds of trees. All along you see thick forests and narrow mountains roads. These roads have been built by cutting the mountains. On one side are tall mountains and on the other side is the deep river. Can you hear the noise of the Chenab River? It flows through an awesome valley. How fast the river flows, jumping all the way. Perhaps the river wants to say how I have made my way through these mountains. This is what the river says. Of course, if we make up our mind, we also can easily cross the mountains. तो जैसे ही हम इस वैली में पहुँचते हैं तो हम देखते हैं कि इस रोड के दोनों साइड, यानी कि जो सड़क है, सड़क की दोनों साइड बहुत ही डिफरेंट टाइप्स के अलग अलग किस्म के पेड़ लगे हुए होते हैं और वो पेड़ जो होते हैं एक ही लाइन में लगे हुए होते हैं। उन्हें देखकर बहुत ही अच्छा लगता है। ये और घने जंगल जो हैं, वो पहाड़ जो हमें दिखाई देते हैं, घने जंगल दिखाई देते हैं, पहाड़ों के बीचों बीच जो तंग रोड्स बनाए होते हैं, उन्हें हम जब देखते हैं तो हमें ये ब्यूटी बहुत ही अट्रैक्ट लगती है, यानी इसकी ओर हम अट्रैक्ट हो जाते हैं। तो ये जो रोड्स हैं ये पहाड़ों को काट के बनाए हुए होते हैं। ऑन वन माउंटेन्स जो है, माउंटेन्स मीन्स होते हैं टॉल माउंटेन, जो बड़ी बड़े पहाड़ होते हैं, उनके नीचे जो गहरी नदियाँ बह रही होती हैं, ये सीनरी भी हमें अपनी ओर अट्रैक्ट करती है। बच्चों, आपने चनाब देखा होगा, चनाब रिवर जो है ये बहुत ही फ़ेमस रिवर है। तो ये जो है ये इसकी खूबसूरती जब इंसान देखता है तो इसे देखकर दंग ही रह जाता है। तो यहाँ पे अब हम पढ़ते हैं कि during heavy rains these roads often got get blocked at some places. Many times rocks and trees fall across the roads and block them. On these high mountains sometimes we get snowfall instead of rain, so heaps of snow blocks the road here. तो जब कभी भारी बारिश होती है तो क्या होता है कि जो रोड्स होते हैं वो ब्लॉक्ड हो जाते हैं, वो बंद हो जाते हैं। उनमें मतलब जो पहाड़ों से पत्थर, रेत पिघल के वो नीचे आ जाती है तो रोड क्या हो जाते हैं, ख़राब हो जाते हैं। तो इसी तरह से बहुत सारे रॉक्स और ट्रीज जो हैं रास्ते को बंद कर देते हैं, रास्ते पे गिर जाते हैं तो रास्ता उनकी वजह से बंद हो जाता है। तो ऊँचे ऊँचे जो पहाड़ होते हैं वहाँ पे क्या होती है, बर्फ़ पड़ती है। तो कभी कभी बर्फ़ ज़्यादा पड़ जाती है जिसकी वजह से क्या है, रास्ते भी टूट जाते हैं। तो ये बताया है कि जब ये पहाड़ बर्फ़ से ढक जाते हैं तो आप सोचो कि जो ये माउंटेन्स हैं ये बर्फ़ से ढके हुए कितने ही सुंदर लगेंगे। तो ये माउंटेन्स जो हैं ये देखते ही मन की ओर अट्रैक्ट हमें करते हैं। तो ये जो रोड्स हैं, ये जो ब्लॉक्स हुए होते हैं रोड्स, इन्हें या तो जल्दी रिपेयर करना होता है या तो इन्हें साफ करना होता है, यानी कि बर्फ़ जल्दी से जल्दी हटानी होती है, नहीं तो ये लोगों के लिए दिक्कत कर देती है। Can you see those mountain slopes on the other side? How happily those buffaloes, goats and sheep are grazing. आपने बच्चों देखा होगा कि पहाड़ पहाड़ जो हैं, जो ऊँचे ऊँचे पहाड़ हैं, जो गुज्जर बकरवाल होते हैं, वो अपने भेड़ बकरियों के साथ मूव करते हैं, यानी एक जगह से वो दूसरी जगह अपने जानवरों के साथ मूव करते हैं। जैसे ही गर्मियाँ आती हैं तो वो कश्मीर की ओर आते हैं, तो वो अपने जो उनके साथ जानवर होते हैं उन्हें भी वो लेके आते हैं। Now we are going to enter into a mountain tunnel. Our bus will also pass through this long tunnel along with other buses and trucks. Of course, it will be very dark when you pass through this tunnel, but you will discover a new world on the other side of the tunnel. तो अब क्या होता है कि जैसे ही हम इस पहाड़ में से जाते हैं, यानी कि टनल, टनल होता है एक गुफा जैसी बनाई हुई होती है जिसमें से रोड निकाला होता है, तो उसको क्या बोलते हैं, टनल। आप देख रहे हो कि बस किस में से निकल रही है, ये जो पोर्शन है यहाँ से बस गुजर रही है, तो यानी कि पहाड़ की गुफा में से एक रोड बनाया होता है। तो बताते हैं हमारी बस जब इसमें से निकली तो हम क्या हो गए, हमने अंधेरा महसूस किया, यानी हमें अंधेरा जैसा लगने लगा। और जैसे ही हमने वो टनल क्रॉस किया तो उसके और हम जब बाहर निकले तो रोशनी देखी, जैसे हम दूसरी ही दुनिया में पहुंच गए। तो वो दूसरी दुनिया क्या थी, टनल क्रॉस करते ही ये कहाँ पहुंचे होंगे, हम गैस करते हैं ये कश्मीर वैली में पहुंचे होंगे। तो इससे आगे हम अब कल पढ़ेंगे। Okay, thank you.